हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मीता। मेरे चैनल Cook With Meeta में आप सभी का स्वागत है। ढेरों लेयर्स वाली ये नमकीन मेथी स्टिक्स शाम की चाय का मज़ा डबल कर देगी। बहुत ही खस्ता, कुरकुरी और क्रिस्पी है ये। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए बिना देर के नमकीन मेथी स्टिक्स बनाना शुरू करती हूँ। मैं यहाँ fresh methi ले रही हूँ। हमें इसके केवल पत्तों को लेना है, डंडियों को हमें नहीं लेना है। देखिए मैं इसके पत्तों को निकाल लेती हूँ इस तरह से। इसी तरह मैं सारी पत्तियों को निकाल लेती हूँ। मैंने यहाँ पर सारी पत्तियों को निकाल लिया है, देखिए इस तरह से। अब मैं इन पत्तियों को वॉश कर लूँगी। मैंने इसे धोकर स्ट्रेनर पर रख लिया है और इसके सारे पानी निकल गए हैं। तो अब मैं इसे बारीक बारीक काट लूँगी। इस तरह से मैं रोलिंग बोर्ड पर पत्ते रखकर बारीक बारीक चाकू से काट लूँगी। हमें इसे बिल्कुल बारीक काटना है। आप चॉपर से भी इसे आसानी से काट सकते हैं। देखिए इसी तरह से मैं सारी मेथी के पत्तों को काट लूँगी। इस तरह से काट कर मैं एक बाउल में रखती जाऊँगी। यहाँ देखिए सारे पत्तों को मैंने बारीक कट करके बाउल में रख लिया है। ये एक बाउल मेथी के पत्ते हुए हैं। अब एक पैन में हाफ टी स्पून घी डाल दूँगी। घी मेल्ट हो गया है तो ये सारे मेथी के पत्ते डाल दूँगी और हल्का सा इसे सौटे कर लूँगी। सौटे करने से दो काम होंगे, एक तो मेथी में जो कड़वापन होता है वो निकल जाएगा और दूसरा पत्ते सॉफ्ट हो जाएंगे तो आटे के साथ अच्छे से मिक्स हो पाएंगे और बेलते वक्त भी परेशानी नहीं आएगी। देखिए ये अच्छा सॉफ्ट हो गया है। इसे मैंने केवल दो मिनट ही भूना है और इसका मॉइस्चर भी ख़त्म हो गया है और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। सबसे पहले मैं इसमें एक कप गेहूं का आटा ले रही हूँ और ये हाफ कप मैदा लिया है मैंने। आप चाहें तो इस मेथी स्टिक्स को केवल गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं या केवल मैदे से भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ दोनों मिला कर ले रही हूँ। अब इसमें हाफ कप सूजी डाल रही हूँ। सूजी को मैंने ग्राइंडिंग जार में डालकर बारीक कर लिया था। इससे इस मेथी स्टिक्स में अच्छा सा कुरकुरापन यानी क्रिस्पीनेस आता है। हाफ टी स्पून मैं इसमें जीरा डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून दरदरी कूटी हुई काली मिर्च डाल रही हूँ। एक टीस्पून अजवाइन लिया है मैंने। इसे हथेलियों से इस तरह से क्रश करके डालूंगी। वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। हाफ टी स्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। हल्दी और काश्मीरी लाल मिर्च को कलर के लिए डाला है मैंने। एक टेबल स्पून मैं इसमें सफ़ेद तिल डाल रही हूँ। तिल से इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। वैसे मैं इसमें एक टीस्पून और एक चौथाई टीस्पून डाल रही हूँ। बस इतना ही डाल रही हूँ मैं। हाफ टी स्पून मैं इसमें शुगर पाउडर डाल रही हूँ। शुगर पाउडर आप इसमें ज़रूर डालें। इसमें जो मेथी के पत्ते और ये मसाले डाले हैं ना मैंने, उसके टेस्ट को ये शुगर पाउडर जो है ना वो बैलेंस करता है। मैं इसमें दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ मोयन के लिए। अब ये जो मेथी के पत्ते को भून कर रखा था ना वो डाल देती हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बहुत ही अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। हाथों से इस तरह से मसलते हुए मिक्स करूँगी। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसे बाइंड करके देखती हूँ। देखिए ये हल्का सा बाइंड हो रहा है, पर इसे उंगली से दबाने से ये बिखर भी जा रहा है, पर इसमें मोयन ठीक है, परफेक्ट है। हमें इसमें ज़्यादा मोयन नहीं डालना है क्योंकि जब लेयर्स बनेगा तो उसमें भी घी लगेगा। अब मैं इसमें हल्का हल्का पानी डालकर आटा लगाऊंगी। मैंने यहाँ पर एकदम हल्का गुनगुना पानी लिया है और एकदम टाइट डो बना लूँगी। हमें इसे अच्छे से मसलते हुए नीड करना है। इस तरह से हाथ में थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर मसलते हुए एक टाइट डो बना लूँगी। देखिए ये एकदम टाइट डो बना लिया है मैंने। इतना आटा लगाने में मेरा वन फोर्थ कप पानी लगा है। इसमें सूजी भी है तो ये फूलेगी, इसलिए इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देती हूँ या पंद्रह से बीस मिनट के लिए भी रख सकते हैं। जितनी देर में आटा सेट हो रहा है मैं इसके लिए एक पेस्ट बना लेती हूँ, यानी साटा बना लेती हूँ, जो लेयर्स बनाने में काम आएगी। मैं यहाँ दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ। कॉर्नफ्लोर की जगह अरारोट भी ले सकते हैं या मैदा भी ले सकते हैं, पर अच्छे रिजल्ट्स के लिए कॉर्नफ्लोर या अरारोट ही लें। मैं इसमें दो टेबल स्पून घी डाल रही हूँ। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये मिक्स नहीं हो रहा था तो मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून घी और लिया है। इसे अच्छे से फेंट लूँगी। टोटल इसमें दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और ढाई टेबल स्पून घी लगा है। देखिए मैंने इसे अच्छे से फेंट लिया है और इसका कलर लाइट हो गया है। ये एकदम क्रीमी टेक्सचर वाला पेस्ट बनकर रेडी हो गया है, जिसे हम साटा भी कहते हैं। तो अभी मैं इसे साइड में रखती हूँ। आधा घंटा हो गया है तो अब मैं आटा देख लेती हूँ। हाथ में हल्का सा ऑयल लगाकर फिर से इसे मसल लेती हूँ और लंबाई में रोल कर लूँगी और बराबर बराबर पीसेस में कट कर लेती हूँ और सभी को अलग रख देती हूँ। मैं यहाँ पर एक लोई लेती हूँ, बाकी को ढक देती हूँ। अब इसे अच्छे से हाथ से मसलते हुए इसका पेड़ा बना लूँगी। अब मैं इसे बेल लेती हूँ। मुझे इसमें डस्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरा आटा अच्छा कड़ा है।
अगर आपको लगे डस्टिंग करना ज़रूरी है तो आप इसमें कर सकते हैं। मेथी के पत्ते को भून लेने की वजह से ये आटे में अच्छे से मिक्स हो गए हैं और अलग से निकल भी नहीं रहे हैं। पतली रोटी मैंने बेल ली है, दिखाती हूँ मैं आपको, बिल्कुल इतनी पतली। अब मैं इसके ऊपर ये जो साटा बनाया था ना वो लगा देती हूँ। अच्छे से हाथ से ही फैला लूँगी, आप चाहें तो ब्रश से भी लगा सकते हैं। मैंने इसमें चारों तरफ अच्छे से एक पतली लेयर लगा ली है, बहुत ज़्यादा भी नहीं लगाना है। अब इसे एक तरफ से आधा फोल्ड करूँगी और इसके ऊपर भी हल्का सा साटा लगा देती हूँ, फैला देती हूँ अच्छे से। इसके ऊपर अब इसे फोल्ड कर लूँगी। अब इसके ऊपर भी साटा लगा देती हूँ। बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बस हल्का सा लगाकर इसे अच्छे से फैला लूँगी। अब इसे आधा फोल्ड करूँगी और इसके ऊपर भी साटा लगा दूँगी और इसके ऊपर ये फोल्ड कर लूँगी और हल्के हाथों से इसे प्रेस कर दूँगी। अब हमें एक स्क्वायर शेप मिल गया है। अब हमें इसे स्क्वायर शेप में ही बेल लेना है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डस्ट कर दूंगी। कॉर्नफ्लोर, अरारोट या मैदा आटा आप कुछ भी डस्ट कर सकते हैं। अब इसे स्क्वायर शेप में बिल्कुल हल्के हाथों से बेल लूँगी। बहुत दबाकर हमें नहीं बेलना है, हल्के हाथों से ही बेलना है। मैंने इसे बेल लिया है और हमें इसे इतना ही पतला रखना है। अब इसके ऊपर फिर से साटा लगाना है। हमें ये काम दो बार ही करने हैं। मैंने चारों तरफ अच्छे से साटा लगा लिया है। अब एक तरफ से आधा फोल्ड करूंगी, इधर भी साटा लगा लूँगी और इसके ऊपर इधर से भी फोल्ड कर देती हूँ। इसे हल्के हाथों से प्रेस कर देती हूँ और धीरे-धीरे हल्के हाथों से लंबाई में बेल लूँगी। एक बार पलट कर भी बेल लूँगी। हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है, एकदम हल्के हाथों से ही बेलें। देखिए हमें इतना ही मोटा रखना है। चाकू से ये किनारी काट कर हटा देती हूँ। आप अपने हिसाब से जितनी चौड़ी या पतली स्टिक काटना है आप काट लें। मैं यहाँ हाफ सेंटीमीटर जितनी चौड़ी स्टिक काट रही हूँ। चाकू से दबाकर नहीं काटना है। देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको, हल्के हाथों से इस तरह से काटें। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इतना ही मोटा हमें रखना है। और जब मैं इसे फ्राई करूँगी तो इसके लेयर्स अपने आप खुल जाएंगे और सारे स्टिक्स को मैं प्लेट पर रखती जाऊंगी। इसी तरह मैं और भी स्टिक्स काट लेती हूँ। यहाँ देखिए मैंने सारे मेथी स्टिक्स को तैयार कर लिया है। अब मैं इसे फ्राई कर लूँगी। मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। फ्लेम को लो रखेंगे और लो फ्लेम पर ही मैं इसे फ्राई करूँगी। जितना कढ़ाई में स्पेस है उतना मैं डाल देती हूँ।
अभी इसे टच नहीं करेंगे। फ्राई करते हुए जब ये ऊपर आ जाएंगे तब हम इसे पलटेंगे। देखिए इसके लेयर्स कितने अच्छे से खुलने लगे हैं। अब इसे धीरे-धीरे पलट दूंगी। लो फ्लेम पर फ्राई करने से ये अंदर से क्रिस्पी और कुरकुरी बनेगी। ये मेथी स्टिक्स बहुत ही खस्ता बनती है। अभी इसमें थोड़ा सा और गोल्डन कलर आने देंगे। ये देखिए ऑयल में झाग भी ख़त्म हो गया है और कलर भी अच्छा गोल्डन आ गया है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए कितने सारे लेयर्स दिख रहे हैं, अच्छी क्रिस्पी भी लग रही है। तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। ऑयल अभी काफ़ी गर्म है तो सेकंड बैच फ्राई करने से पहले गैस को ऑफ कर देती हूँ। अब सेकंड बैच भी इसी तरह फ्राई कर लूँगी। निकाल लेती हूँ इसे भी। अब मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी है और खस्ता बनी है ये। आपको टिश्यू पेपर पर चेक करके दिखाती हूँ, इसमें ऑयल भी नहीं लग रहा है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में एक महीने से भी ज़्यादा स्टोर करके रखेंगे तो भी ये ख़राब नहीं होती है और क्रिस्पी बनी रहती है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।